हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. I am post doctorate in clinical medicine and the metabolic science and I am specialised in lifestyle disease, hormonal disease and migraine. Specially मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ आज कि migraine की जो समस्या है वो दुनिया भर में है। लोगों को, लोग दर्द से बहुत परेशान होते हैं, क्वालिटी ऑफ लाइफ प्रभावित होती है। और migraine केवल एक समस्या नहीं है, migraine के साथ एसोसिएटेड बहुत सारी प्रॉब्लम्स जुड़ जाती हैं। हमारा इमोशनल स्वास्थ्य ख़राब हो जाता है, हमारा मेंटल हेल्थ ख़राब हो जाता है, हम लोगों के साथ कोऑर्डिनेट नहीं कर पाते, बहुत इरिटेटिंग एक पर्सनैलिटी बन जाती है कई बारी, और हमें खुद समझ भी नहीं आता है कि ये हमारा जो दर्द है, जो हमारा हेडेक है, जो migraine है, वो क्यों हमारा पीछा नहीं छोड़ता है। और दुनिया भर में इसके बारे में लोगों के अंदर ना मिथ बहुत ज़्यादा हैं, अलग-अलग तरीके से लोग इसको समझने की कोशिश करते हैं, लेकिन आज तक, अभी तक भी क्लिनिकली कोई एमआरआई में या सीटी में या कोई ईईजी या कोई भी ऐसा टेस्ट नहीं बना है जिसमें कि migraine के दर्द को एक्यूरेटली रिपोर्ट किया जा सके और उसके कॉज को समझा सके जा सके और उसका कोई फिक्स लाइन ऑफ treatment नहीं है। लेकिन आज हम ये बात करेंगे कि जो migraine का नया इलाज है, जो migraine के treatment के बारे में जो नई रिसर्च सामने आ रही है, आजकल बहुत लोग बात कर रहे हैं कि जो migraine का नया इलाज है वो migraine के लिए एक कंप्लीट सॉल्यूशन है, कंप्लीट रेमेडी है। तो सबसे पहले तो मैं एक बात बता दूं कि कोई भी नया treatment आप ट्राई करने से पहले कुछ बुनियादी बातें हैं उनको समझ लीजिए, क्योंकि आपने कोई नया treatment ट्राई कर दिया और आपका बेसिक जो migraine का नेचर क्या है, उसके ट्रिगर क्या हैं, उसके कॉम्प्लिकेशंस क्या हैं, उसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं, वो नहीं समझे तो migraine के इलाज में फ़ायदा होने से ज़्यादा कई बार हम देखते हैं कि नुकसान हो जाता है। और बहुत सारा treatment migraine का लोगों को फ़ायदा नहीं, नुकसान कर रहा है, बेसिक, बेसिक उनके व्यवहार में चेंज ला रहा है। तो उसको आप समझिए। देखो, migraine की पहचान में सबसे अहम बात यह है कि यदि दर्द के साथ आपको वॉमिटिव फीलिंग होती है या वॉमिट होता है या वॉमिट होने के बाद आपको अच्छा फील होता है, तो फिर ये हेडेक आपको migraine का दर्द होगा। और migraine में क्या होता है कि आपको पूरे हेड में दर्द नहीं होता है, या तो लेफ्ट साइड में दर्द होगा या राइट साइड में दर्द होगा। जनरली ज़्यादातर लोगों को राइट साइड दर्द होता है और राइट साइड का जो आइज़ है उसके ऊपर जो आपका माथा है, यानी इस हिस्से के अंदर इस रीजन में आप दर्द महसूस करेंगे। जब आपको दर्द आएगा तो आपको फोकस करने में डिफ़िकल्टी हो सकती है, आपको थोड़ी सी ब्रीथिंग में डिफ़िकल्टी हो सकती है, आपको एनजाइटी हो सकती है, आपको हल्का सा स्वेट लगेगा, गर्माहट लगेगी और आपका वन साइड ना आपको बंधा बंधा नम लगेगा मतलब। और कई बारी क्या होता है कि बहुत ही सीवियर थ्रॉम्बिंग पेन आता है एक खिंचाव के साथ, और एक कंसनट्रेटेड एक ही जगह ऐसा कुछ लगता है कि कोई आपको खींच रहा है या किसी ने कोई हथौड़े की तरह कोई वहाँ पे हिट कर रहा है, मतलब एक थ्रॉम्बिंग पेन होता है, मतलब लुप लुप करना जैसे इस तरह से, इस तरह से पेन आता है। और यदि आपको वॉमिट हो जाता है तो आपको अच्छा फील होता है। इसमें पेन किलर काम करती है, पेन किलर से आपको अच्छा फील होता है, लेकिन जो भी आप पेन किलर लें उसके साथ एंटासिड ज़रूर लें, यानी गैस का जो कैप्सूल होता है वो ज़रूर साथ में खाएं। और या फिर आप कोई भी प्रोबायोटिक्स लें लाइक विजीलैक या बिफिलैक टाइप, कभी भी खाली पेन किलर ना लें। और दूसरे आ, मतलब नेसिड्स की कैटेगरी में बहुत सारे पेन किलर ऐसे हैं कि आपको अब migraine से प्रॉब्लम नहीं है, अब आपको दर्द की गोली की आदत पड़ गई है। यदि दूसरे तीसरे दिन आप वो दर्द की गोली ना खाओ या रोज़ एक गोली नहीं खाओ तो आपको फिर दर्द होता है, आपको प्रॉब्लम होती है। तो migraine जो समस्या पैदा कर रहा था वो आज भी कर रहा है, क्योंकि दर्द की गोलियों से migraine ठीक नहीं होता है, आपको फौरी तौर पे टेम्परेरी राहत ज़रूर मिलती है। अभी क्या हो गया है कि अब आपने ना दवाई की आदत डाल दी है, अब मेडिसिन इंड्यूस migraine हो गया है, वो और बहुत बड़ी कॉम्प्लिकेटेड समस्या होती है। तो दर्द की गोली का चुनाव आप अपने फिजिशियन से बात करके करिए। और कभी भी आप ना ये कॉम्बीफ्लेम, फ्लक्सोन, सुमो, नेसिड, नीसिप और ये आपकी डाइक्लोविन प्लस, इस तरह की जो दवाइयाँ हैं पेन मैनेजमेंट के लिए वो ना लें। क्रोसिन से यानी पैरासीटामोल से काम चले तो बहुत बढ़िया है। सेकंड लेवल पे आप दूसरी कुछ दवाइयाँ हैं जैसे कि जीरोडॉल है, जीरोडॉल एसपी है, ये आप ले सकते हैं। मतलब aceclofenac plus paracetamol combination you can take, या फिर डाइक्लोफेनिक सोडियम और पैरासीटामोल कॉम्बिनेशन से भी आप अपने पेन को डील कर सकते हैं। अब migraine के पेन के लिए कुछ स्पेसिफिक दवाइयाँ भी आ गई हैं पेन मैनेजमेंट के लिए, वो आपके डॉक्टर्स आपकी कंडीशंस को देख के आपको लिख सकते हैं या वो प्रेस्क्राइब मेडिसिन लीजिए, मेरा कहने का मतलब ये है। अब हम दूसरे लेवल पे आते हैं कि ट्रिगर को समझना चाहिए। migraine में जो सबसे अहम बात है वो है कि आपका जो ट्रिगर है, यानी आपका migraine का दर्द किस कारण से किस कंडीशन में आप एग्रीवेट होता है, यानी बढ़ता है, सीवियर होता है। स्लीपिंग डिस्टर्बेंस में migraine पेन एग्रीवेट हो सकता है। आप बहुत ही ज़्यादा डस्टी धूल धुआं में हैं तो हो सकता है। आ, सर्द गर्म यानी ठंडे गर्म गर्म का इमीडिएट चेंज एंड एक्सपोजर आपको migraine पेन कर सकता है। पोस्ट मेंस्ट्रुअल और प्री मेंस्ट्रुअल यानी महीने के आने से पहले और महीने के बाद, और कुछ फीमेल को ओवुलेशन में भी ये दर्द पैदा हो सकता है। नेक्स्ट है आपका, यदि आपको जुकाम रहता है, साइनसाइटिस होता है, रेनाइटिस होता है, यानी कि कंजेशन होता है, यदि जुकाम के कारण आपकी नोज वन साइड कंजेशन होता है उसके कारण आपको दर्द हो सकता है। फिर इसके कुछ और भी एसोसिएटेड कारण हो सकते हैं, बट ये कॉमन ट्रिगर्स हैं जो मैंने आपको बताया। कुछ लोगों को तेज आवाज़ से, कुछ लोगों को सनलाइट के एक्सपोजर से। तो सबसे पहली बात है कि आप अपने ट्रिगर को समझें और उसको मैनेज करना स्टार्ट करें। कुछ लोगों को कुछ पर्टिकुलर फूड हो सकते हैं जो migraine पैदा करते हैं, तो यदि कोई इंडाइजेशन कर रहा है फूड, बहुत ज़्यादा गैस पैदा हो रही है, उससे बहुत ज़्यादा हैवीनेस हो रहा है, तो वो फूड आप अवॉइड कर सकते हैं। बट migraine में एक पर्सनलाइज अप्रोच बहुत ज़रूरी है। आपको अपने दर्द को समझना होगा, उसके नेचर को समझना होगा, उसकी सीवियरिटी को समझना होगा और उस ट्रिगर को समझना होगा, तो फिर आप migraine को खुद से भी काफ़ी हद तक मैनेज कर सकते हैं। अब बात आती है मेडिकल मैनेजमेंट की, यानी मेडिसिन treatment की, क्लिनिकल treatment की, वो क्या हो सकता है।
यदि आपको हाई ब्लड प्रेशर होता है, यानी migraine के दौरान आपका बीपी थोड़ा सा बढ़ जाता है, तो आपको बीटा ब्लॉकर देना बहुत अच्छी चॉइस हो सकती है, जिसमें मेटोप्रोलोल 50 मिलीग्राम, 50 एमजी और 100 एमजी सस्टेन रिलीज आपको दिया जा सकता है। दैट वर्क अच्छा, काफ़ी अच्छा काम करता है, क्योंकि बीटा ब्लॉकर्स जो मेटोप्रोलोल है वो एंटी migraine उसकी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, वो आपके सर के दर्द को भी काफ़ी हद तक कम कर देता है और ब्लड के फ्लो, फ्लो को रेगुलेट करता है और बीपी को भी नॉर्मलाइज रखता है। एक वो दवाई होगी। सुबह खाली पेट कोई एंटासिड ले सकते हैं लाइक रेबिप्राजोल, डोमपेरिडोन कॉम्बिनेशन, जो भी आपका पॉकेट फ्रेंडली हो। और नाइट में आपके पास दो ऑप्शन है अभी तक जो ट्रस्टेड एंड ट्रायल दवाइयाँ हैं, सिबिलियम फाइव एम जी या ट्रप्टोमर टेन एम जी। देखो ट्रप्टोमर एक नई मेडिसिन के रूप में इंट्रोड्यूस हुआ है, बट नया कुछ नहीं है उसमें। ट्रप्टोमर भी as a anti migraine, as a anti anxiety, as a anti depressant और बेचैनी को कम करने के लिए ये बहुत साल से दी जा रही है। ये इसको एज ए एंटी migraine आप ले सकते हैं, बट ट्रप्टोमर टेन एम जी या सिबिलियम का जो चुनाव है वो आपके फिजिशियन के द्वारा होना चाहिए, वो आप अपने फिजिशियन से बात करके ले सकते हैं। इन दोनों दवाइयों का काफ़ी अच्छा रिजल्ट है migraine में और migraine को काफ़ी हद तक ये treatment कंट्रोल कर देता है। लेकिन अब कुछ नई दवाइयाँ आ गई हैं, नई दवाइयों के बारे में अभी कोई ट्रायल रिपोर्ट हमारे पास क्लियर कट नहीं है जिससे कि वो migraine में इंट्रोड्यूस की जाए। As a trial, as a नई थेरेपी कुछ डॉक्टर इसको इंट्रोड्यूस कर रहे हैं। दो चार साल में इसका और ज़्यादा डेटा हमारे पास आएगा, उस डेटा के आधार पे हम आपको गाइड करेंगे कि इसको लिया जा सकता है या नहीं लिया जा सकता। बट अभी as a anti migraine commonly दो दवाइयाँ दी जाती हैं, सिविलियम फाइव और टेन एम जी और ट्रप्टोमर ten M G and twenty five M G night में, जो कि एज ए एंटी migraine काम करती हैं और migraine में इसका रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। तो ये आप अपने डॉक्टर से बात करके ले सकते हैं। बट कुछ नेचुरल मेथड हैं जो migraine के दर्द को, migraine के दर्द की सीवियरिटी को और ट्रिगर को कम करता है। उसमें है आपका सुबह मॉर्निंग जॉगिंग। जॉगिंग का मतलब है कि आप दस से बीस किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से जॉगिंग करें, लेकिन नेज़ल ब्रीथ करें। जॉगिंग के दौरान आप माउथ ओपन ना करें, माउथ बंद रखें जॉगिंग में, जिसमें हम नेज़ल ब्रीदिंग करते हैं। दूसरा, डीप ब्रीदिंग करें। डीप ब्रीदिंग में भी आप नेज़ल ब्रीदिंग करें। तो ये दोनों Exercise आपको migraine के दर्द से फ़ायदा पहुंचाने में लगभग 50% तक कंट्रीब्यूट करती हैं। अच्छी नींद लें और बहुत ज़्यादा सर्द गर्म ना करें और बहुत ज़्यादा packed food, junk food, packet से फूड ना, फूड ना खाएं। बहुत ज़्यादा ठंडा या बहुत ज़्यादा गर्म का सेवन ना करें, क्योंकि इससे भी migraine ट्रिगर होता है। बहुत ज़्यादा तेज़ रोशनी में ना रहें, वो रोशनी सनलाइट हो या फिर नेचुरल सन की हो। आ, बहुत ज़्यादा डस्टी इन्वायरमेंट और बहुत ज़्यादा साउंड पॉल्यूशन से बचें, जहाँ पे बहुत तेज़ म्यूजिक चलता है उससे भी थोड़ा सा आप अपने को बचाएं। और ये सब पैरामीटर हैं, इन सबको आप देखिए, समझिए, तो आप migraine से काफ़ी हद तक बच सकते हैं और इसको ट्रीट भी किया जा सकता है, प्रिवेंट भी किया जा सकता है। But take a right, right medicine and consult with your physician. Thank you very much and take care yourself.